samajwadi party से दिल्ली की प्रवक्ता पंखुड़ी पाठक ने पार्टी से एक साल बाद फिर से इस्तीफा दे दिया है। पिछली बार पंखुड़ी पाठक ने इस्तीफे की घोषणा फेसबुक से की थी और इस बार TWITTER से जानकारी दी है। पिछली बार यानी 2017 के अप्रैल महीने में पंखुड़ी पाठक ने लिखा था कि वो यादव सेना से आहत होकर पार्टी से इस्तीफा दे रही हैं और इस बार जातिवाद और लिंग भेद का आरोप लगाया है। dimple yadav की करीबी माने जाने वाली पंखुड़ी पाठक ने TWITTER पर लिखा कि भारी मन से सभी साथियों को सूचित करना चाहती हूं कि samajwadi party के साथ अपने सफर का मैं अंत कर रही हूं। आठ साल पहले विचारधारा और युवा नेतृत्व से प्रभावित होकर मैं इस पार्टी में जुड़ी थी, लेकिन आज ना वो विचारधारा दिखाई देती है ना ही नेतृत्व। जिस तरह की राजनीति चल रही है उसमें अब दम घुटता है। अपने TWITTER से पंखुड़ी पाठक ने लिखा कि मुझे पता है कि इसके बाद मेरे बारे में तरह तरह की अफवाहें फैलाई जाएंगी, पर मैं स्पष्ट करना चाहती हूं कि मैं किसी भी राजनीतिक दल के संपर्क में नहीं हूं और ना ही किसी से जुड़ने का सोच रही हूं। पार्टी के भीतर जिस तरह की राजनीति चल रही है उसमें मेरा दम घुट रहा है और मैं ऐसे माहौल में स्वाभिमान के साथ समझौता नहीं कर सकती। पार्टी सूत्रों के मुताबिक पंखुड़ी पाठक के इस्तीफा देने से पहले samajwadi party ने टीवी चैनलों पर डिबेट के लिए पैनलिस्टों की लिस्ट जारी की, जिसमें पंखुड़ी पाठक का नाम नहीं था। पंखुड़ी पाठक दिल्ली की मीडिया में राजनीतिक डिबेटों में हिस्सा लेती रही थी, लेकिन पंखुड़ी पाठक को धीरे धीरे किनारे किया जाने लगा। गौर करने वाली बात यह है कि सपा ने नई प्रवक्ताओं की लिस्ट में anil yadav और पंखुड़ी पाठक दोनों का नाम हटा दिया। anil yadav दिल्ली के चैनलों पर samajwadi party का पक्ष रख रहे थे।